जैगुर्दे जैगुर्दवी दासिय। कि 20 मार्च से करोना महा मारी के कारण लागड़ों चल रहा है। देश भर में सननाटा शाय हुआ है। ना कि विल देश में ही बलके विदेशों में भी। लोग घरों में बैठे हैं और लोगों के शर्धालों के ये फोन आते रहते हैं कि क्या हम हजूर महराजी से मिल सकते हैं अशीरवाद लेने आ सकते हैं मैं सभी शर्धालों के लिए ये दिवेदन करती हूँ कि आप जब भी समय मिले आप आश्रम में आ सकते हैं हजूर महराजी से अशीरवाद ले सकते हैं जब से lockdown हुआ है तब से कोई न कोई लगातार गुरु घर में आते ही रहते है और इस आश्रम के दोारा गरीबों को बे सहारों को लगातार लंगर बान्टा गया है राशन दिया गया है और जो भी सहायता बन पाते थी वो हम लगातार दे रहे हैं और उस सब का जो काम का श्रे है उस अधलवों पे ही जाता है और आप सबी जानते हैं कि इस दोरान स्कूल बंद है, पिपपर नहीं हो रहे, बहुत सारे करमचारी भी घरों में बैठे हुए है जो बच्चे घरों में बैठे हैं, वो ओनलाइन पढ़ाई तो करे ही रहे हैं, लेकिन लगातार इस तरह के महौल से उनको लगता है कि कहीं हम आश्रम में जाए शरधालों से मिले तो मैं उन बच्चों से और उन शर्धालों से जो घर में बैठे हैं उन से निवेदन करना चाहती हूँ कि जो आश्रम में बहुत सारे काम है आप देखते हो गर्मी का मौसम है बहुत सारे ऐसे काम है जो करने है तो आप बच्चे इस सेवा पे अपना से जोग दे सकते हैं और जो माता पिता है उनको भी अच्छा लगेगा कि हमारा बच्चा गुरु घर में बैठा है और सेवा भी कर रहा है साथी साथ हजूर महराजी के संपरक में रहकर वो अपने मन की शंकाओं का अपके मन की भ्रमों का और बहुत सरे प्रेशन जो उनकी मन में उठते हैं उनका जवाब हजूर महराजी से प्राप्ट कर सकते हैं अशीरवा प्राप्ट कर सकते हैं क्योंकि हजूर महराजी का इतना बिजी शुडूल रहता था कि सीधा संपरत करना या उनसे अपने मन के सवालों का जो जवाब पूशना उसका समय ही नहीं मिल पाता था तो इस समय का हम लाव उठा सकते हैं और अपने मन के भावों को अविवेक्ट करते हुए सेवा और सिम्रन दोनों काम कर सकते हैं इसलिए मैं पुना निवेदन करती हूँ कि जिन भी शर्धालों के पास विशेशकार बच्चों के पास समय है वो देरस्वामी जगत गिरी आश्रम में अवश्याय भले ही दो दिन के लिए चार दिन के लिए वो सेवा और सिम्रन करके अपने जीवन का लाव उठा सकते हैं अ